नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये Reet 2023 mains का जो एग्ज़ाम है उससे संबंधित वीडियो रहेगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं यदि Reet 2023 mains एग्ज़ाम की बात करूँ तो Reet 2023 जो मेंस का एग्ज़ाम है उसमें और Reet 2021 और 2017 इनमें कोई लेना देना नहीं है। और अगली बात यदि मैं बात करूँ तो जो कट ऑफ के आप वीडियो देख रहे हैं वो आप वीडियो मत देखिए कट ऑफ के, क्योंकि उम्मीद लगाने के बाद उम्मीद जब टूटती है ना तो बहुत ज़्यादा दुख होता है और उस दुख से आप उभर नहीं पाओगे। तो ये उम्मीद मत लगाओ। 2017 अब 18 वाली Reet थी ना, उसके साथ यही कहानी हुई थी मेरे साथ, तो वो आज भी मतलब दुख है उस Reet का। तो वही मैं आपको बोल रहा हूँ, आप इससे भी उम्मीद मत लगाओ। यदि आपका हो, हो जाए तो उस लिस्ट में अपने आप नाम आ जाएगा आपका, और यदि आप उम्मीद लगाओगे तो उम्मीद टूटेगी, तो आप खुद को संभाल नहीं पाओगे आगे की भर्तियों के लिए। ये आप गांठ बांध लीजिए। और एक कट ऑफ के जितने ज़्यादा वीडियो देखोगे ना उतना ज़्यादा आपका दिमाग ख़राब होगा, क्योंकि मान के चलो मैं कट ऑफ का वीडियो बनाऊँगा तो मैं आपको कट ऑफ में शामिल कर दूंगा, कोई दूसरा बंदा कट ऑफ का वीडियो बनाएगा वो आपको बाहर कर देगा। और कट ऑफ का किसी को अनुमान नहीं होता, ये हकीकत बात है। क्योंकि आपको मैं बताऊं, अभी तो उत्तर कुंजी बोर्ड की जारी होगी, अभी तो अपन ने अलग अलग भाई संस्थाओं की मिलाई है तो उनमें भी दो तीन उत्तरों में फ़र्क रहता है। फिर दूसरी बात यदि मैं बात करूं तो जैसे ही बोर्ड उत्तर कुंजी जारी करेगा तो दो तीन प्रश्न मान के चलो वो डिलीट कर दे। अगर बोर्ड ने हिंदी में मान के चलो तीन प्रश्न डिलीट कर दिए तो तीन दुआ छः हो गए ना, तो छः नंबर कोई बच्चा नीचे आ जाएगा, कोई बच्चा छः नंबर ऊपर चले जाएगा। तो अभी हम किस आधार पर कट ऑफ बता रहे हैं, कौन सा तथ्य है हमारे पास, तो ये कोई अनुमान नहीं है। जब वा, वास्तविक रिजल्ट आएगा ना तब भी दो गुना लिस्ट जारी होगी, एक गुना नहीं होगी। तब भी आपको उम्मीद नहीं रखनी है कि दो गुना में नाम आ गया कि हमारा तो हो गया, तब भी आपको उम्मीद नहीं रखनी है, क्योंकि दो गुना जारी करेंगे कि वेटिंग वाला झंझट ना रहे, दो गुना जारी करेंगे, उसके बाद एक गुना बच्चों को लिया जाएगा, फिर यदि कोई बच्चा ज्वाइन नहीं करता है तो फिर नीचे वाले बच्चों को उठाएंगे, तो ये लंबी प्रोसेस चलेगी। बीच में मान के चलिए सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड वाले बच्चे हैं, उनकी ज्वाइनिंग हो जाती है तो भी कट ऑफ प्रभावित होगी, कुछ ना कुछ तो डाउन आएगी। तो ये बहुत सारे तथ्य हैं। फिर एक बात और बताऊं आपको, जैसे हिंदी का पेपर है तो हिंदी के अंदर एसएसटी वाले बच्चे जिन्होंने एक दिन भी हिंदी नहीं पढ़ी, वो कई तो 115 110 तो वो ला रहे हैं, और कई बच्चे ऐसे हैं जो हिंदी की तैयारी कर रहे थे वो भी एसएसटी में 100 नंबर ला रहे हैं। हकीकत बात है ये। तो ये पेपर है ना, इनके अंदर भी ऐसी चीज़ें भी है। हिंदी वाले एसएसटी में नंबर अच्छे ले आए, कुछ एसएसटी वाले हैं वो हिंदी में नंबर अच्छे ले आए, और कुछ के दोनों में भी अच्छे नंबर आ रहे हैं। तो ये आप जितने कट ऑफ के ज़्यादा वीडियो देखोगे उतना ज़्यादा आपका माइंड है वो डिस्टर्ब होगा। इससे अच्छा है आगे की भर्तियों की आप तैयारी शुरू कर दीजिए। निश्चित तौर पर फर्स्ट ग्रेड की भर्ती आएगी और सेकंड ग्रेड की भर्ती आएगी उसके बाद। अब टाइम लग सकता है, जैसे दो हज़ार चौबीस शुरू में हो जाए या यही टाइम आ जाए मार्च, अप्रैल, मई, जून तक, पर होगी इस मतलब आगे के एक साल के अंदर अंदर भर्ती ज़रूर होगी। क्योंकि अभी फ़र्स्ट ग्रेड के जो लेक्चरर हैं उनका तो प्रमोशन शुरू हो गया वो इस प्रिंसिपल के अंदर, तो वो सीटें हैं वो तो निश्चित तौर के ऊपर भरी जाएगी फ़र्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड। और थर्ड ग्रेड है उसमें हो सकता है अभी थोड़ा टाइम लगे, क्योंकि एक Reet और करवानी पड़ेगी पात्रता परीक्षा, उसके बाद थर्ड ग्रेड की भर्ती होगी। तो भर्ती तो निश्चित तौर पर आएगी। यदि हम टूट के बैठ गए तो बिखर जाएँगे, और यदि खुद को मजबूत रखा, मोटिवेट रखा, तो आगे की भर्तियों में क्या पता आप थर्ड ग्रेड ना बनकर क्या फर्स्ट ग्रेड निकल निकाल दो आप। और छोटी सी कहानी आपको बताऊं, जो थर्ड ग्रेड होता है ना, उसका प्रमोशन नौ या दस साल के बाद होता है, सेकंड ग्रेड बनता है वो, फिर वो फर्स्ट ग्रेड एक साल बाद ही फर्स्ट ग्रेड लेक्चरार बन जाओ सीधे ही। तो इस चीज़ का किसी को कोई अनुमान नहीं है। तो आप अभी से, आज से ही या होली के बाद अपनी तैयारी है वो शुरू कर दीजिए, यही मोटिवेशन है। बाकी <clears throat> जितने ज़्यादा आप कट ऑफ के वीडियो देखोगे, जितनी ज़्यादा उम्मीद लगाओगे ना, उतने ज़्यादा आप पजल होगे, यही हकीकत है। ये जिसके ऊपर बीतती है ना वो बताता है, तो बेस्ट रहता है। और एक और बात बता बात बता दूँ आपको, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके Reet 2021 में बहुत अच्छा स्कोर था, अप डाउन आ रखा है, ये भी सच है। मेरे साथ के कुछ दोस्त हैं जिनके 132, 133 थे, अब पिचासी के आसपास। हमारे गांव का लड़का है जिसके 136 नंबर थे, मैथ साइंस में बेचारे के चौरानवे नंबर है। तो वही चीज़ है, अभी किसी चीज़ के ऊपर आप ध्यान मत दीजिए। जितना ज़्यादा आप इसके अंदर खुद को गहराई में लेके जाओगे, उतने आप डूबते जाओगे और उतना ज़्यादा आपको दुख होगा जब आपका परिणाम आएगा। और अगर आपका चयन हो जाता है तो वो बहुत अच्छी बात है, वो तो खुशी की बात होगी। तो अब आप खुद को स्थिर रखिए, आगे की तैयारी में खुद को झोंक दीजिए। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं बेतथ्य की बात नहीं कर रहा, बिल्कुल तथ्यों सहित आपको ये सारी की सारी चीज़ें आपको बताई है।